Once again welcome back to My FM studio. मैं हूं आरजे अंजनी आपके साथ और इस वक्त माय एफएम स्टूडियो में है समवन वेरी स्पेशल जो हमें बहुत कुछ खास बातें बताने वाले हैं about the Parksyde Kachna. अगर आप अपने लिए एक बेहतर लाइफस्टाइल ढूंढ रहे हैं देन मैं आपसे कहूंगी चुनिए Rishabh Builders के project the parksyde Kachna को, क्योंकि इसमें आपको Rishabh Builders के 25 सालों का भरोसा तो मिलता ही है, क्वालिटी कंस्ट्रक्शन भी मिलता है और साथ ही मिलते हैं ढेर सारे वर्ल्ड क्लास एमिनिटीज। कैसा है Rishabh Builders के नए project the parksyde Kachna में रहने का एक्सपीरियंस, आइए जानते हैं to one of the resident of the Parkside Kachna. Sir, आपका नाम जान सकती हूँ?
मेरा नाम हेमेश्वर देवांगन है। सबसे पहले सभी को नमस्कार। मैं पार्क साइड में पिछले एक साल से रह रहा हूँ और मेरा घर टाउन हाउस पे है।
ओह अच्छा, मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि अ, पार्क साइड में अ, सारी एमिनिटीज़ हैं, there is this no vehicle zone, Chhattisgarh की पहली पॉल्यूशन फ्री सोसाइटी भी है। अ, लेकिन अगर मैं बात करूँ अ, घर के बच्चों की और घर के बुजुर्ग की, तो उनके लिहाज से पार्क साइड कचना कितना फ्रेंडली है या कितना अ, आसान है उनके लिए?
बुजुर्गों और बच्चों के लिए तो वहाँ पार्क साइड में इस अलग से एक जोन दिया गया है। एक पर्टिकुलर साइकिल जोन है जो कि बच्चों के लिए है। वहाँ पर ना बाइक जा सकती है, ना कोई कार, ना कोई, मतलब वो पर्टिकुलर बच्चों के लिए एक साइकिल जोन ही है।
ओके।
तो वहाँ पर बुजुर्ग वॉक भी कर सकते हैं और बच्चे साइकिल भी चला सकते हैं, जिससे जो भी गाड़ी वाड़ी आने जाने का खतरा नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
और दूसरा वहाँ सबसे जो मेन है बुजुर्गों के लिए स्काई वॉक दिया हुआ है।
ओह
स्काई वॉक एक ऐसा मतलब नज़ारा है जो मेरे हिसाब से पूरे छत्तीसगढ़ में ये प्रोजेक्ट कहीं नहीं है, सिर्फ पार्क साइड में ही है।
हाँ, डेफिनेटली। हम्म।
और आप वहाँ जब जाएंगे तो बहुत ही सुकून वाला दृश्य है। आप जब देखेंगे जैसे शिमला कुल्लू मनाली जाते हैं तो बारिश होती है तो दूर तक नज़ारा दिखता है।
जी जी।
सेम फीलिंग आप पार्क साइड में करेंगे जब स्काई वॉक में आप जाएंगे।
हम्म।
तो हमारा पर्पस यही था कि मम्मी पापा तो रिटायरमेंट हो गया, अभी लास्ट ईयर ही हुआ, तो वही उनके लिए एक ऐसा जगह रहे जहाँ पर बाहर जाने की ज़रूरत न रहे, पॉल्यूशन भी मत रहे और घर के पास रहे।
हम्म। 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 हम्म।
नहीं तो क्या है, बुजुर्ग लोग बाइक में गए, गार्डन गए, तो थोड़ा सा मन में डर रहता है कि भैया बहुत ट्रैफिक है, डस्ट है, हेल्थ इशू बहुत प्रॉब्लम आता है।
हम्म। हम्म।
लेकिन पार्क साइड में है कि आप बस लिफ्ट दबाइए, लिफ्ट के ऊपर जाइए, स्काई वॉक में जाइए, वहाँ वॉक कीजिए, आराम से रहिए और अपने घर बहुत जल्द वापस आ सकते हैं। तो ये हम लोग का पहला पर्पस था और ये पार्क साइड में दिखा तो हम लोग तुरंत बुक किया ये घर।
हम्म। Okay, that's great and that's mean कि पार्क साइड जो है ये फ्रेंडली है सभी के लिए। और एक और चीज़ जो स्काई वॉक uh, की है, पार्क साइड की जो खास बात है कि इनका जो स्काई वॉक है ये पार्क साइड के 18 टावर्स को कनेक्ट करता है, which means the makers of Parkside believes in community living.
हाँ।